सबसे इंपोर्टेंट है हेल्दी फूड क्योंकि हेल्दी फूड आपके बच्चे के शारिरिक और मानसिक विकास के लिए सबसे ज़्यादा आउश है कि इसलिए उन्हें हेल्दी फूड दे और जितना हो सके अपने बच्चों को जंग फूड से दूर रखे अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखे क्योंकि यह उनके मानसिक विकास को रोपता है और इसके साथ ही कम उमर में आखे भी प्रबाइद करता है इसलिए बच्चों के कम उमर में ही चश्मे लग जाते हैं और उनका ब्रेन धिरे-धिरे कमजोर होने लगता है घर में वीडियो गेम और टीवी के बजाए उन्हें बाहर ग्राउंड में खेलने बेजे ताकि उनका शारेक विकास अच्चे से हो और वे फिट भी रहे और इसके साथ साथ ही वे अन्य कही तरह के स्पोर्ट्स में भी रूची ले सकेंगे ये घर पर टीवी देखने के बजाए जादा अच्छा है उनका नमबर काउंटिंग जैसे गेमों में इंटरस्ट बढ़ाए जिससे उनका माइंड जादा एक्टिव रहेगा और वो इस्टेडीज के प्रती भी अपना इंटरस्ट बढ़ाएंगे आप उनके साथ माइंड गेम जैसे की पजल्स, स्क्वाइर गेम्स आदी खेल सकते हैं जिससे उनका माइंड ज्यादा शार्प तरीके से काम करेगा उनका क्रियेटिव एक्टिविटीज जैसे की ड्रोइंग, डांस, आदे में उनका इंटरस्ट बढ़ाएं आप चाहे तो उनके साथ ये एक्टिविटीज खुद भी कर सकते हैं जिससे वे इन सब में ज़्यादा रूची लेंगी आप उन्हें बिना मोबाइल के बुक से पढ़कर स्टूरी सुनाएं जिससे उनका सुनने का फोकस लेवल बढ़ेगा बच्चों को अपने ग्रांड पेरेंट्स के साथ जादा से जादा समय बिदाने दे इससे वे अपने ग्रांड पेरेंट्स से बहुत सी नई चीज़े सीख सकेंगी और इस एज में दोनों की एक्टिविटीज लगबग एक जैसी ही होती है तो ज़्यादा से ज़्यादा समय उन्हें अपनी ग्रांट पैरेंट्स के साथ रहने देखे